नमस्ते दोस्तों, RealQuickAnalysis चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए अब जल्दी से हम चर्चा करते हैं अपने आज के RealQuickAnalysis की।
आज की वीडियो के पॉजिटिविटी पार्टनर हैं गजानन लपालकर जी। स्पॉन्सरशिप के लिए आपको धन्यवाद। दोस्तों, हम सभी के घरों में अगरबत्ती का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन शायद आपको पहले से पता हो, अगरबत्ती के स्टिक भारत में डंप की जाती थी चीन और वियतनाम के द्वारा। आज जो लोग गरीबों और मजदूरों के मसीहा बने फिरते हैं, जब उनकी सरकार थी तब उन्होंने आसियान फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के चलते अगरबत्ती स्टिक के ऊपर लगने वाली इंपोर्ट ड्यूटी को घटाना चालू कर दिया। परिणाम स्वरूप कभी बैम्बू स्टिक का सबसे अधिक एक्सपोर्ट करने वाला भारत उनका सबसे बड़ा इंपोर्टर बनकर रह गया। इसका दुष्प्रभाव समझने के लिए यही काफी होगा कि 2000 से 2012 के बीच त्रिपुरा में सालाना 29,000 मीट्रिक टन अगरबत्ती स्टिक का उत्पादन किया जाता था, लेकिन वह 2018 के आते आते घटकर 2000 मीट्रिक टन रह गया। चीन ने वियतनाम के रास्ते भारत में अगरबत्ती स्टिक की डंपिंग की और इसका खामियाजा भुगता किसने? त्रिपुरा के छोटे-छोटे किसानों ने और खास तौर पर महिलाओं ने, क्योंकि अगरबत्ती स्टिक को बनाने की इंडस्ट्री में उन्हें ही रोजगार मिलता है। अब आप स्वयं देख लीजिए इन पप्पू पुजारियों की कथनी और करनी में कितना अंतर है। मतलब आजादी के 70 सालों तक तो यही कंफ्यूजन बना रहा कि बांस लकड़ी है अथवा घास, और जब फिर मोदी सरकार ने वर्ष 2017 में क्लियर कर दिया कि बांस घास है, इसलिए उसे काटने के लिए वह कड़े नियम लागू नहीं होंगे जो कि पेड़ों की लकड़ी काटने पर लगते हैं। इस प्रकार बांस की लोकल सप्लाई को बढ़ाने की कोशिश की गई, लेकिन चीन और वियतनाम से सस्ती बैम्बू स्टिक की डंपिंग चालू थी। अब आप ही बताएं, घरेलू छोटी इंडस्ट्री कैसे लड़ पाती डायरेक्ट चीन से? इसी डंपिंग से तंग आकर पिछले दो सालों में भारत सरकार ने बैम्बू स्टिक के इंपोर्ट पर लगने वाली इंपोर्ट ड्यूटी को 10% से बढ़ाकर 25% कर दिया है। परिणाम स्वरूप चीन और वियतनाम से आने वाली अगरबत्ती स्टिक रातों रात महंगी हो गई और त्रिपुरा में बनने वाली स्टिक को कंपटीशन में टिके रहने का मौका मिल गया। आसियान का फर्जी ट्रेड एग्रीमेंट जहां का तहां पड़ा रह गया और मोदी जी ने नहले पर दहला मार दिया, जिसमें दम हो कर ले वो अब डंपिंग। मैसेज क्लियर था, जितनी डंपिंग होगी उतनी ही इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ेगी। फिर क्या था, अचानक से भारत में अगरबत्ती बनाने वाली कंपनियों को इंडियन बैम्बू स्टिक पर प्यार आने लगा और त्रिपुरा में अगरबत्ती स्टिक की डिमांड आने लगी। अभी त्रिपुरा में 8 यूनिट्स बैम्बू स्टिक का उत्पादन कर रही हैं और त्रिपुरा सरकार ने 9 और नई यूनिट्स को अप्रूवल दे दिया है। मतलब त्रिपुरा अपने बैम्बू स्टिक के प्रोडक्शन को फिर से 29,000 मीट्रिक टन करने जा रहा है।
अब आप ही बताएं, क्या इस कदम से त्रिपुरा के गरीब मजदूरों को लाभ नहीं मिलेगा? क्या बांस जैसे बेसिक आइटम पर खर्च होने वाला भारतीय विदेशी मुद्रा भंडार नहीं बच सकेगा? त्रिपुरा और बैम्बू उत्पादक अन्य राज्यों के हितों में मोदी सरकार ने ऐसे ही कदम उठाए हैं। तभी तो दिल्ली में बैठे पप्पू पुजारियों और लेफ्ट लिबरल मीडिया को देश में लोकतंत्र खतरे में नजर आता है। मतलब भारत चीन से बांस खरीदता रहे हमेशा, तभी भारत में लोकतंत्र जीवित है, नहीं तो मर गया लोकतंत्र। चाइनीज फंडिंग से चलाए जा रहे प्रोपागंडा का यही कमाल है। अगरबत्ती स्टिक की मृत्यु हो चुकी इंडियन इंडस्ट्री में जान फूकी जा रही है, फिर भी हमारे यहाँ किसी को इस पॉजिटिव डेवलपमेंट की चर्चा करने की फुर्सत ही नहीं है। लेकिन आपके लिए हम ऐसे ही टॉपिक्स पर लगातार वीडियोस बनाते रहेंगे, क्योंकि यह हम सभी के जीवन को सीधा-सीधा प्रभावित करते हैं। वैसे भी पॉइंट सिंपल है, मेड इन इंडिया टीवी और फ्रिज का कोई मतलब नहीं होगा यदि हमारे मंदिरों में मेड इन चाइना अगरबत्ती जलती रहे। अंत में इस वीडियो के स्पॉन्सर गजानन लपालकर जी को धन्यवाद देते हुए हम यह वीडियो समाप्त करते हैं।
सो दोस्तों, ये था हमारा आज का एनालिसिस। आई होप आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो। यदि आपको ये वीडियो पसंद है तो लाइक करके आगे शेयर करना मत भूलिए। साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और अब आप हमारे इस चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं। लास्ट में दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत अधिक धन्यवाद।